नमस्कार, मुच्वल फंडू चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है जो फ्रैंकलिंग टेंपल्टन मुच्वल फंड में 6 मुच्वल फंड क्लोज हुए थे उनकी इवोटिंग की प्रॉसेस आज से शुरू होनी थी यानि की 9 जून से और आप देख सकते हैं 8 जून को फ्रैंकलिंग टेंपल्टन ने अपने इन्वेस्टर्स को इनफॉर्म किया है एक नोटिस द्वारा जिसमें वे बताते हैं कि जो वाइंडिंग अप प्रॉसेस है वो सस्पेंड कर दी गई है तिल फर्दर कम्मिनिकेशन इस कम्मिनिकेशन के डीटेल्स मैं आपको आगे स्लाइड्स में बताने जा रही हूँ जैसा कि आपको पता है कि गुजरात हाई कोर्ट ने फ्रैंकलिंग टेंपल्टन के इवोटिंग प्रॉसेस पर स्टे लगा दिया था इसी के लिए Franklin Templeton ने गुजरात हाई कोट में application दायर की थी कि जो stay order है उसको वापस लिया जाए पर जो latest development आया है उसके मुदाबिक गुजरात हाई कोट ने उनके stay order वापस लेने की application को reject कर दिया है इसका मतलब stay order लगा रहेगा और e-voting process को suspend करना ही पड़ेगा 18 pages का ये judgment है जो मैं description link में डाल दूँगी ताकि आपको अगर पूरा reference पढ़ना है तो आप वहाँ से पढ़ सकते हैं तो second point में court कहता है कि जिस तरह से mismanagement of funds और fraud के allegation लगे हुए है इस कारण unit holders जो हैं वो informed decision नहीं ले सकते हैं उनके पास इस प्रकार की opportunity नहीं है कि वो informed decision लेकर के अपना vote cast कर सकें इसलिए court जो है वो उनकी application को पेटिश नहीं देता है third point में court कहता है कि no winding up process could be concluded without the consent of the unit holders वो कहता है कि winding up process जो है वो बिना unit holders की consent के पूरी नहीं किया सकती है जबकि Franklin mutual fund ने एक दिन अचानक 23 April 2020 की शाम को winding up की process का announcement कर दिया था और सारे ही investors को एक बहुत बड़ा shock दिया था fourth point court कहता है कि trustees को unit holders से prior consent लेना चाहिए था और majority के basis पे उन्हें ये decide करना चाहिए था कि process को wind up किया जाए या prematurely redeem किया जाए fifth point में वो court कहता है कि जो provisions हैं law के उनको देखते हुए जब तक forensic audit report public नहीं हो जाती है तब तक के लिए e-voting process नहीं हो सकती है और इसलिए six point के according जो उनकी application है वो court ने dismiss कर दी है ये अभी तक का latest development है मैं आशा करती हूँ आपको ये वीडियो ग्यान वर्दक लगा होगा आप प्लीज इस वीडियो को अधिक से अधिक share करिए ताकि लोगों में awareness फैले थैंक यू थैंक यू थैंक यू